BAN versus AFG first ODI match, Bangladesh versus Afghanistan first ODI match जो कि खेले जाने वाला है। और गाइज इंटरनेशनल मैचेस की शुरुआत हो चुकी है और उसी के बीच में पहला ओडीआई मैच खेला जाएगा अफगानिस्तान वर्सेस बांग्लादेश के बीच। और अपन इस वीडियो में गाइस डिटेल में बात करेंगे इस मैच के बारे में। अपन देखेंगे गाइस क्या प्लेइंग 11 दोनों टीमों की रहेगी, मतलब अफगानिस्तान की क्या प्लेइंग 11 आज के मैच में रहेगी, बांग्लादेश की क्या प्लेइंग 11 आज के मैच में रहने वाली है, कौन से वेन्यू पे ये मैच खेला जाएगा, किस तरीके की पिच रिपोर्ट होने वाली है जिससे अपने को team बनाने में मदद मिलने वाली है, क्या पिच पे पेसर्स को मदद है, क्या पिच में स्पिनर्स को मदद है। साथ में अपन देखेंगे ग्रैंड लीग के लिए वो कौन से तीन प्लेयर है जो अपने को आज के मैच में रखने ही रखने हैं। गाइज मैंने पूरे मैच का स्टडी किया और मैंने देखा कि गाइज कई प्लेयर ऐसे हैं जिनका सेलेक्टेड परसेंटेज बहुत ही कम है, बट वो आज के मैच में काफी अच्छा करने वाले हैं। तो अपन उस प्लेयर्स के बारे में बात करेंगे कि भाई वो कौन से प्लेयर हैं। साथ में अपन देखेंगे कि जब दोनों टीमों के बीच मैच होता है तब उन दोनों टीमों का स्टैट्स कैसा है, प्लेयर्स का स्टैट्स कैसा है, वेन्यू स्टैट्स कैसा है। और साथ में अपन देखेंगे कि भाई आज के मैच के लिए कप्तान और वाइस कप्तान के लिए कौन बेस्ट रहेगा और क्या फाइनल team आज के मैच की निकल के आएगी। मतलब अगर आपने इस वीडियो को पूरा देख लिया ना तो इस वाले मैच में आप अच्छी विनिंग कर सकते हैं, क्योंकि मैंने हमेशा से कहा है कि सीरीज का जो पहला मैच होता है ना वो हमेशा अच्छा होता है, क्योंकि उसकी इंफॉर्मेशन कम लोगों के पास होती है। तो गाइज आज के मैच के लिए अपन बेस्ट team बनाएंगे, बट उसके लिए आपसे एक रिक्वेस्ट है, अगर आप इस यूट्यूब चैनल पे पहली बार आए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन की घंटी दबा के ऑल प्रेस कर दीजिए, क्योंकि गाइज वीडियो सभी बनाते हैं बट क्वालिटी के साथ अगर आपको बेस्ट इंफॉर्मेशन चाहिए तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। साथ में गाइज भाई की मेहनत के लिए एक लाइक कर देना। गाइज इस वाले वीडियो पे टारगेट है लगभग 3000 लाइक्स का, और मुझे पता है गाइज मैंने जितना लाइक्स का टारगेट आपसे मांगा है ना आपने उससे ज्यादा ही दिया। तो वीडियो की शुरुआत गाइज लाइक के साथ करना ताकि भाई को अच्छा लगेगा। तो गाइज सीधा अपन इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। BAN versus AFG first ODI match ये खेला जाएगा गाइज जहूर अहमद चौधरी स्टेडियम चैतोग्राम में। और अगर मैं यहाँ के पिच रिपोर्ट की बात करूं तो गाइज आपको बता दूं ये वाली पिच काफी ज्यादा बैटिंग सपोर्टिव है, मतलब यहाँ पे बैट्समैनों को अच्छी खासी मदद मिलने वाली है। और साथ में अगर मैं बॉलर्स के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करूं तो भाई इस वाले पिच पे बैलेंस बॉलिंग स्टैट्स रहता है, मतलब इस वाले पिच पे स्पिनर्स को भी मदद मिलती है, साथ में फास्ट बॉलर्स को भी मदद मिलने वाली है। तो आज के मैच के लिए भाई कौन से बॉलर्स को पिक करना है, तो गाइज मैं आपको कुछ स्टैट्स बताऊंगा, उन्हीं बॉलर्स को लेके आना है, क्योंकि गाइज मैंने आपको बता दिया है कि इस वाले पिच पे पेसर्स के साथ साथ स्पिनर्स दोनों को सपोर्ट मिलने वाला है।
इसके अलावा गाइस एक मेरा टेलीग्राम चैनल है guys sure expert support official, जिसपे दो लाख से ज्यादा लोग ऑलरेडी ज्वाइन हो चुके हैं। गाइस चाहे डब्ल्यू सी क्यू हो या फिर टी एन पी एल हो, हर मैच गाइस मैं वहां पे कवर करता हूं। अगर आपने मेरे टेलीग्राम चैनल पे ज्वाइन होंगे तो आपको अच्छी विनिंग हो रही होगी। अगर आपने नहीं ज्वाइन किया तो गाइस इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में comment में सबसे टॉप पे पिन किया हुआ लिंक है Telegram channel sure expert support official का। आपको बस कुछ नहीं करना गाइज, उसी लिंक पे क्लिक करके टेलीग्राम पे आ जाना है। वहां पे आपको हर मैच का बिल्कुल फ्री अपडेट मिलेगा, तो जरूर से जाके ज्वाइन करना है। आपका ही चैनल है और आपके लिए ही बनाया गया है। डिस्क्रिप्शन में और comment में सबसे टॉप पे पिन किया हुआ लिंक है श्योर Expert Support ऑफिशियल। अब गाइज कुछ स्टैट्स की बात करते हैं कि भाई इस वाले ग्राउंड पर किस तरीके का स्कोर बनता है और क्या स्टैट्स रहने वाले हैं। गाइज इस वाले ग्राउंड पर आपको बता दूं टोटल 25 मैचेस खेले जा चुके हैं, जिसमें बैटिंग फर्स्ट ने 10, सेकंड ने 15, एवरेज स्कोर की बात करूं तो 238 का है। बट गाइज आजकल जिस तरीके से बैटिंग होने लग गई ना, मुझे लग रहा है 250 प्लस का स्कोर बनेगा। और अगर मैं लास्ट तीन चार मैचों का थोड़ा स्टडी किया तो मैंने देखा कि यहाँ पे फर्स्ट बैटिंग करने वाली team को अभी के केस में थोड़ा एडवांटेज ज्यादा है। दोनों टीमों के अगर मैं हेड टू हेड रिकॉर्ड की बात करूं, BAN vs AFG मतलब बांग्लादेश और अफगानिस्तान के बीच, इन दोनों के बीच गई छह मैच हुए हैं, जिसमें बांग्लादेश ने चार जीते हैं और अफगानिस्तान ने दो मैच जीते हैं। तो कहीं ना कहीं बांग्लादेश का पलड़ा इस वाले मैच में भी भारी रहेगा, क्योंकि वो अपने होम ग्राउंड पे ये मैच खेल रही है। और गाइस जो बात मैंने आपको बोली थी कि यहाँ पे स्पिनर और पेसर्स दोनों को मदद रहती है, तो ये आपके सामने स्टैट्स है लास्ट पांच मैचों के। पेसर्स मतलब फास्ट बॉलर्स को 40 विकेट्स मिले और स्पिनर्स को 36, टोटल 76 विकेट्स गिरे। तो कहीं ना कहीं गाइस आज के मैच में कौन से बॉलर्स को पिक करना है ये बहुत ध्यान से आपको सेलेक्ट करना है। तो इसके लिए गाइस आप पूरा वीडियो देखिएगा, आपको हर चीज समझ में आ जाएगी। अब देखिए गाइस इस वाले ग्राउंड पर जो लास्ट तीन मैच खेले गए ना, मैं आपको बोल रहा था कि अभी की मैंने स्टडी करी थी कि यहाँ पे थोड़ा सा बैटिंग फर्स्ट को एडवांटेज है, तो इस बात पे कितनी सच्चाई है। देखिए गाइस 10 दिसंबर 2022 को मैच हुआ India और बांग्लादेश के बीच। India ने वो वाला मैच 227 रन से वॉन किया था। India ने पहले बैट करके भाई 409 रन बनाए, बांग्लादेश एक सौ बयासी पे ऑल आउट हो गया। तो कहीं ना कहीं गाइस यहाँ पे पहले बैट करके काफी बड़ा स्कोर बन सकता है। इसके अलावा फिर 28 फरवरी को मैच हुआ बांग्लादेश और अफगानिस्तान के बीच ही। इस वाले मैच में जरूर सेकंड बैट करने वाली team ने जीता। और ये वाला मैच देखिए 6 मार्च को हुआ बांग्लादेश और इंग्लैंड के बीच। अभी रिसेंटली 2023 का ही मैच है और इसमें बांग्लादेश ने 246 बनाए और इंग्लैंड 196 पे ही ऑल आउट हो गया। तो कहीं ना कहीं मुझे ऐसा लग रहा है कि इस वाले पिच पे बैटिंग फर्स्ट करते हुए एडवांटेज है। बट आप एक चीज देखिए, यहाँ पे विकेट्स भी बहुत गिर रहे हैं और रन बनाना उतना आसान भी नहीं है। तो कहीं ना कहीं आपको जो team बनानी है वो बहुत ही लॉजिक और ध्यान से बनानी है। और आज के मैच के लिए गए दो से तीन प्लेयर ऐसे हैं जिनका सेलेक्टेड परसेंटेज बहुत कम है, उन पे आपको डेफिनेटली फोकस करके चलना है।
और गाइज एक काम जरूर कर लेना, आप लोगों से मेरी रिक्वेस्ट है, अगर आपने अभी तक Sportasy एप्लीकेशन आप देख सकते हैं, Sportasy एप्लीकेशन को अभी तक आप लोगों ने डाउनलोड नहीं किया तो गाइज इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको पिन किया हुआ लिंक दिखेगा Sportasy ऐप का, जाके जरूर से डाउनलोड कर लेना। और गाइज आप लोगों को पता ही है अब मेरा मैक्सिमम इन्वेस्टमेंट यहाँ ही रहता है और इस पे रहने के पीछे सबसे बड़ा रीजन आपको बता दूं, लोवेस्ट प्लेटफॉर्म फीस, मतलब जो कमीशन कंपनी लेती है वो बहुत कम चार्ज करती है। साथ में दूसरा सबसे अच्छा फीचर है भाई, यहाँ पे एक प्लेयर पिक करके आप पॉप खेल सकते हैं। मतलब अगर आपने एक प्लेयर पिक कर लिया, पांच में से कोई बेस्ट एक, तो आप यहाँ पे ये भी विनिंग कर सकते हैं। तो Sportasy ऐप को आप जरूर से डाउनलोड कर लेना गाइज, इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है और यहाँ पे खेलना स्टार्ट कर देना क्योंकि बहुत ही बेटर एप्लीकेशन है। अगर सही में विनिंग करनी है और भाई पे ट्रस्ट करना है तो इस ऐप पे खेलना स्टार्ट कर देना। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाइए डाउनलोड करिए और खेलना स्टार्ट कीजिए। आज के मैच में गाइज यहाँ पे फ्री गिव अवे भी है और वो आपको कैसे मिलेगा अभी आपको वीडियो में पता लगेगा। इस वाले वीडियो में गई दो गिव अवे है आप लोगों के लिए और वो गिव अवे आपको कैसे मिलेंगे अभी जब आप पूरा वीडियो देखोगे आपको हर चीज समझ में आएगी, क्योंकि श्योर Expert Support पे गिव अवे ना हो ऐसा हो ही नहीं सकता। बट गाइज इस ऐप पे थोड़ा सा वित्तीय जोखिम इंक्लूड है, कृपया अपने रिस्क पर खेले और संभल के खेले। अब गाइज आज के मैच में क्या प्लेइंग 11 BAN vs AFG मतलब बांग्लादेश वर्सेस अफगानिस्तान के बीच रहेगी, इनमें से कौन सा प्लेयर है जो अपने को आज के मैच के लिए रखना है, साथ में वो कौन से प्लेयर है जो बेंच पे बैठे हुए हैं बट वो भी आज का मैच खेल सकते हैं, उनका रिकॉर्ड कैसा है, तो हर चीज गाइस बारीकी से देखेंगे। बट इस वीडियो का टारगेट गाइस 3000 लाइक्स का है, जरूर करके जाना, मेरी आपसे रिक्वेस्ट है। तो बांग्लादेश के प्लेइंग 11 की बात करूं तो गाइस तमीम इकबाल के साथ लिट्टन दास आपको ओपनिंग करते हुए दिख जाएंगे। इसके बाद एन हुसैन शांतो आएंगे, शाकिबुल हसन आएंगे, टी हृदय आएंगे, मुशफिकुर रहीम आएंगे, मेहदी हसन मिराज, टी इस्लाम आएंगे, तस्कीन अहमद, मुस्तफिजुर रहमान और इबादत हुसैन। ये बांग्लादेश की एक्सपेक्टेड प्लेइंग 11 है। इसमें कई प्लेयर है जो बेंच पे बैठे हुए हैं, शायद वो भी आज का मैच खेल सकते हैं, तो उनके बारे में भी गाइस मैं अभी आपको बताऊंगा। अफगानिस्तान की तरफ से रहमुल्ला गुरबाज के साथ इब्राहिम जदरान ओपनिंग पे आएंगे। इसके बाद रहमत शाह आएंगे, ऐश शाहिदी आएंगे, मोहम्मद नबी, यहाँ पे नजबुल्ला जटरान, ए उमर जाई, राशिद खान, मुजीबुर रहमान, फैजल हक फारूकी और जिया उर रहमान। ये एक्सपेक्टेड प्लेइंग 11 है दोनों टीमों की जो आज के मैच में रह सकती है। तो गाइज अपन एक एक प्लेयर्स के बारे में जानेंगे। तो अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है कर देना और वीडियो पे लाइक कर देना। अब गाइज सबसे बड़ी बात आती है BAN vs AFG first ODI के इस मैच में विकेट कीपर सेक्शन के लिए कौन सा प्लेयर बेस्ट रहेगा, किसको पिक करे विकेट कीपर सेक्शन में। तो बांग्लादेश की तरफ से मुशफिकुर रहीम है, और गाइज आपको बता दूं, ये छोटा पैकेट बड़ा धमाका है, क्योंकि जब ओडीआईज की बात आती है ना, ये प्लेयर सुपर टैलेंटेड है, टेक्निक काफी स्ट्रांग है, एक अच्छा प्लेयर है। और आपको बता दूं, अफगानिस्तान के अगेंस्ट 10 मैच इसने खेले, तीन सौ बासठ रन बनाए 36 के एवरेज से। और जहां पर आज का मैच हो रहा है जहूर अहमद चौधरी स्टेडियम, वहां पे 3 मैच खेले, 141 रन बनाए 47 के एवरेज से। तो कहीं ना कहीं इस वाले ग्राउंड पर खेलना पसंद करता है मुशफिकुर रहीम। और लास्ट 3 ओडीआई में 45, 36, 61। डेफिनेटली गाइज मैं तो आपको रिकमेंडेड करूंगा कि आपको इसको रखना है। लिटन दास की बात करूं भाई, ओपनिंग पे आएगा। इस वेन्यू पर जहां पर मैच है ना, वहां पर तो अभी तक रन नहीं बनाए, 3 मैच खेले केवल 29 रन बनाए। बट भाई इसके साथ एक प्लस क्या है, जब ये अफगानिस्तान के अगेंस्ट खेलता है ना, तब इसका रिकॉर्ड बहुत अच्छा हो जाता है, 6 मैच दो सौ छियासी रन अड़तालीस का एवरेज। तो ये प्लस लेके आप लिटन दास के साथ डेफिनेटली जा सकते हो, क्योंकि अफगानिस्तान के अगेंस्ट खेलना पसंद करता है। और गुरबाज की बात करूं गाइज, ओपनिंग पे आएगा। लास्ट 3 में ओडीआई से फॉर्म बहुत खराब है, आप देखिए 8 2 14, बट इसके साथ भी प्लस क्या है कि सामने वाली team के अगेंस्ट 3 मैच खेले 119 रन बनाए। तो यहाँ पे गाइज बड़ा कंफ्यूजन हो गया कि 3 विकेट कीपर में सेक्शन में 3 प्लेयर है, अब भाई इसमें से किसको पिक करें अपन अपनी team में। तो गाइज अभी फाइनल team दिखाऊंगा तब आपको बताऊंगा कि गाइज इन 3 में से आपके लिए कौन बेस्ट होने वाला है। बाकी रहीम को तो डेफिनेटली रख लेना, बट लिटन दास और गुरबाज में से किसको अपन लेके आएंगे वो आपको अभी आगे पता लगेगा। यहाँ पे गाइज मैं बात करूं BAN बांग्लादेश की बैटिंग सेक्शन की कि बांग्लादेश की बैटिंग में से अपन आज के मैच में किसको पिक करें। पहला नाम है तमीम इकबाल, ओपनिंग पे आएगा, लेफ्ट हैंडेड बैट्समैन है, काफी क्वालिटी प्लेयर है और काफी तेज खेलता है। लास्ट 3 मैचों में आप देखिए 69, 7, 14, इस वेन्यू पर 2 मैच खेले, 75 रन बनाए, अप्रोक्स आप मान के चलिए 35 से ऊपर का एवरेज है। और सामने वाली team AFG के अगेंस्ट 8 मैच 304 रन 38 का एवरेज। तो मेरे हिसाब से तो तमीम इकबाल हर तरीके से बेटर है, हेड टू हेड रिकॉर्ड भी अच्छा है, वेन्यू रिकॉर्ड भी अच्छा है। और नजमल हुसैन शांतो तो नंबर 3 पे आएगा गाइज, ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट पिक हो जाएगा क्योंकि ये बैटिंग के साथ साथ बॉलिंग भी कर रहा है। और आप देखिए लास्ट 3 मैचों में 35 रन 1 विकेट, 117 रन 44 रन। हाँ एक चीज और आप जरूर देख लेना, अफगानिस्तान के अगेंस्ट 2 मैच खेले, 13 रन ही बनाए। बट गाइज मुझे लगता है काफी पहले की बात हो गई, अभी रिसेंट अगर मैं ओडीआईज की बात करूंगा तो फॉर्म इसकी बेटर है। तो नजमल और तमीम दोनों मुझे ऐसा लग रहा है आपकी team में होने चाहिए, एक क्वालिटी प्लेयर है क्योंकि देखिए गाइज ओडीआई है, ओडीआई में रन भी काफी बनते हैं, बड़ा स्कोर भी बनता है, तो प्लेयर्स को रख सकते हो। ते हृदय की बात करूं भाई नंबर 5 पे खेलेगा, जो भाई ग्रैंड लीग खेल रहा है।
मैंने आपको वीडियो की स्टार्टिंग में बोला था कि कुछ प्लेयर ऐसे बताऊंगा जिनका सिलेक्टेड परसेंटेज बहुत कम होगा, बट वो आज के मैच के लिए इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। तो टी हृदय इसका नाम है, जिसका बहुत कम सिलेक्टेड परसेंटेज है, बट अगर आप ओडीआई में एवरेज देखोगे तो पांच मैच 249 रन, 50 का एवरेज, 50 की एवरेज से पांच मैच में रन बनाए। तो कहीं ना कहीं जीएल खेलने वाले या एसएल में रिस्क लेने वाले ते हरदोई के साथ जा सकते हैं, क्योंकि ज़्यादातर लोग आप देखना एक कॉमन टीम बना के लेके आएंगे, वहां पे अगर आपने डिफरेंशियल किया तो आप एक बेस्ट टीम बना पाओगे। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। तो मेरे हिसाब से तमीम और नजमल बेस्ट है और ते हृदय आपकी ग्रैंड लीग के लिए एक बेस्ट पिक है। यहाँ पे बात करूं अफगानिस्तान की बैटिंग सेक्शन की कि एएफजी की तरफ से आज के मैच में कौन से बैट्समैन को पिक करके चले। पहला नाम है इब्राहिम जदरान, ओपनिंग पे आएगा और आप कह सकते हैं अफगानिस्तान का ये एक सुपरस्टार बैटर बन चुका है, काफी इंपॉर्टेंट पिक बन चुका है, क्योंकि ओडीआईज में अगर आप इसका एवरेज देखोगे तो लगभग 61 का है, जो एक बहुत बड़ी बात है अफगानिस्तान जैसी टीम के लिए। और लास्ट तीन ओडीआई में 22, 54, 98, ये तो गाइस डबल टिक वाला प्लेयर है, इसको तो आपको रखना ही पड़ेगा इब्राहिम जदरान को। नजबुल्ला जदरान की बात करूं गाइस, लास्ट तीन मैचों में 10, 2, 7, तो कहीं ना कहीं थोड़ी सी फॉर्म खराब है नजबुल्ला जदरान की। बाकी अब बांग्लादेश के अगेंस्ट एवरेज आप देखोगे तो लगभग 30 का है। रहमत शाह मुझे काफी अच्छा प्लेयर लग रहा है, इनका नंबर तीन पे खेलेगा। और इब्राहिम जदरान के बाद ये दूसरा ऐसा प्लेयर है अफगानिस्तान का जो काफी क्वालिटी बैटिंग करता है। और लास्ट तीन मैचों में सात, छत्तीस, पचपन और सामने वाली टीम के अगेंस्ट एवरेज अगर आप देखोगे तो इकतीस का है। और एस शाहिदी की बात करूं, सामने वाली टीम के अगेंस्ट उनतीस का एवरेज है, लास्ट तीन मैचों में चार, सत्तावन, अड़तीस, ये नंबर चार पोजीशन पे खेलेगा। तो कहीं ना कहीं अफगानिस्तान भी गाइज अब काफी अच्छी टीम बन चुकी है, काफी क्वालिटी प्लेयर्स इनके पास आ चुके हैं। तो आप इनमें से गाइज किसको पिक करें तो मेरे हिसाब से इब्राहिम जदरान और रहमत शाह, ये दो बेस्ट चॉइस प्लेयर लग रहा है। बाकी अगर आपको रखता है तो आप नजबुल्ला और ऐश शाहिदी के साथ भी जा सकते हैं, वो आपका फाइनल डिसीजन होगा। बट गाइज अभी कई प्लेयर ऐसे छुपे हुए हैं जो अपन अपनी टीम में लेके आएंगे, तो वो कौन से प्लेयर है अभी अपन आगे देखने वाले हैं। यहाँ पे गाइज मैं बात करूं बांग्लादेश के ऑलराउंडर सेक्शन के, कई लोगों का मन है कि भाई पहला मैच है, इन्वेस्टमेंट करने के मूड में नहीं है, तो भाई बिल्कुल फ्री में खेलकर आप आज के मैच पे रियल कैश विन कर सकते हैं। कैसे करोगे अभी पता लगेगा। बांग्लादेश के ऑलराउंडर्स में देखिए शाकिब उल हसन है, टीम का स्पिनर है, नंबर चार पे खेलेगा और आपको पता ही है ये टॉप क्लास प्लेयर है, बैटिंग बॉलिंग सब कर लेता है, फील्डिंग शानदार करता है। और इस वेन्यू पर तीन मैच छह विकेट 169 रन है। अफगानिस्तान के अगेंस्ट तेईस विकेट दो सौ अट्ठासी रन, लास्ट दो मैचों में 26 और 20, कहीं ना कहीं एक शानदार पिक होगा। मेहदी हसन मिराज की बात करूं भाई, इस वेन्यू पर तीन मैच खेले चार विकेट, और आप रिसेंट फॉर्म की बात करोगे सैंतीस रन एक विकेट, उन्नीस रन सत्ताईस रन। तो मुझे ऐसा लग रहा है इन दोनों प्लेयर्स को आपको अपनी टीम में डेफिनेटली रखना पड़ेगा, क्योंकि बांग्लादेश अपने घर पे खेल रहा है, कहीं ना कहीं उसका रिकॉर्ड यहाँ पे अच्छा रहने वाला है। और दोनों के दोनों ऑलराउंडर बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों करेंगे, तो शाकिब प्लस मेहदी हसन दोनों को अपन अपनी टीम में डेफिनेटली लेके आएंगे, क्योंकि ये अच्छे प्लेयर होने वाले हैं।
यहाँ पे गाइस बात करें अफगानिस्तान के ऑलराउंडर्स में, तो अफगानिस्तान के पास ज़्यादा ऑलराउंडर्स के ऑप्शन नहीं है, एकमात्र ऑप्शन है मोहम्मद नबी, जो आपको पता ही है एक शानदार प्लेयर है, शानदार स्पिन बॉलिंग कराता है, बैटिंग भी अच्छी करता है। और अगर आप रिसेंट फॉर्म की बात करोगे वो भी कहीं ना कहीं अच्छी है, तेईस रन दो विकेट, सत्ताईस रन एक विकेट। और सामने वाली team बांग्लादेश के अगेंस्ट ग्यारह मैच चौदह विकेट और दो सौ तैंतीस रन। कहीं ना कहीं बांग्लादेश के अगेंस्ट खेलना पसंद करता है, बैटिंग बॉलिंग दोनों करेगा। और इस पिच पे मैंने आपको बताया है कि फास्ट बॉलर्स के साथ साथ स्पिनर्स को भी अच्छी मदद है, तो नबी आपके लिए एक बेस्ट चॉइस रहेगा जो बैटिंग बॉलिंग दोनों साइड से आपको पॉइंट देगा। तो नबी को भी आपको रख लेना है अपनी S L plus G L दोनों की team में। तो ऑलराउंडर्स में तो लगभग आपको सभी को पिक करके चलना है क्योंकि ज़्यादा ऑप्शन अपने पास है नहीं। यहाँ पे गाइस मैं बात करूं बांग्लादेश की बॉलिंग सिलेक्शन की कि BAN की तरफ से बॉलिंग में अपन आज के मैच में किसको पिक करके चले। यहाँ पे गाइस आपके पास चार ऑप्शन है। इसमें पहला ऑप्शन है मुस्तफिजुर रहमान, जो कि इनका फास्ट बॉलर है। और अगर आप इसके रिकॉर्ड की बात करोगे, सामने वाली team AFG के अगेंस्ट पांच मैच खेले, आठ विकेट निकाले, कहीं ना कहीं रिकॉर्ड बेटर लग रहा है। और जिस वेन्यू पर यह मैच खेला है उस वेन्यू पर तीन मैच खेले, चार विकेट और अभी रिसेंटली चार विकेट लेके आए। तो रहमान गाइस मुझे ऐसा प्लेयर लग रहा है जो पावर प्ले में भी बॉलिंग कराएगा, डेथ में भी कराएगा, काफी एक्सपीरियंस बॉलर है, पूरे दस ओवर का स्पेल कराने वाला है, तो रहमान को डेफिनेटली रख लेंगे। इबादत हुसैन की बात करूं भाई, ओडीआई में ग्यारह मैच खेले, इक्कीस विकेट मिले, फास्ट बॉलर है, लास्ट तीन मैचों में एक एक विकेट मिला है। तस्कीन अहमद की बात करूं भाई, ये भी इनका एक क्वालिटी फास्ट बॉलर है और खास तौर से बात है कि अफगानिस्तान के अगेंस्ट ये काफी विकेट लेता है, सात मैच खेले, बारह विकेट है अफगानिस्तान के अगेंस्ट। इस वेन्यू पर दो मैच दो विकेट है और अभी रिसेंटली ओडीआई में तीन विकेट लेके आया है लेटेस्ट मैच में। और टी इस्लाम की बात करूं भाई, लास्ट दो ओडीआई में एक एक और इस वेन्यू पर एक मैच खेला है, दो विकेट और team का स्पिनर है। तो यहाँ पे गाइस बड़ा कंफ्यूजन है कि भाई इसमें से अपन किसको पिक करें अपनी team में फाइनली। अब देखिए गाइस थोड़ा सा डिपेंड करेगा पिच रिपोर्ट पे कि जब ऑफिशियल पिच रिपोर्ट निकल के आएगी कि भाई एक्स्ट्रा हेल्प किसको है तो उस प्लेयर को अपन रखेंगे। बाकी मुस्तफिजुर रहमान और तस्कीन अहमद ये दो मुझे मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से एक बेटर पिक लग रहा है। बाकी इबादत और टी इस्लाम भी एक अच्छा रोल प्ले कर सकते हैं, क्योंकि इबादत का अगर आप ओडीआई एवरेज देखोगे तो ग्यारह मैच में लगभग डबल के इक्विवेलेंट विकेट लिए है, तो ये भी काफी क्वालिटी प्लेयर है। तो डिपेंड करेगा गाइज, अगर पिच पे स्पिनर्स को एक्स्ट्रा हेल्प रही तब तो टी इस्लाम के साथ जाएंगे, अदरवाइज इबादत के साथ भी जा सकते हैं। तो मैंने आपको एक एक प्लेयर का रिकॉर्ड बता दिया है जिससे आपको team बनाने में आसानी हो जाएगी। यहाँ पे बात करूं एएफजी मतलब अफगानिस्तान के बॉलिंग साइड की। अफगानिस्तान की तरफ से देखिए राशिद खान है, team का स्पिनर है, सामने वाली team के अगेंस्ट नौ मैच खेले, पंद्रह विकेट निकाले, तो ये तो वर्ल्ड का क्वालिटी स्पिनर बॉलर है, शानदार प्लेयर है, बैटिंग भी कर लेता है। मुजीबुर रहमान की बात करूं, लास्ट तीन मैचों में जीरो एक एक, और बांग्लादेश के अगेंस्ट छह मैच सात विकेट। जियाउर रहमान जो कि team का स्पिनर है, यहाँ पे फैजल हक फारूकी की बात करूं भाई ये थोड़ा सा पसंद करता है। आप देखिए बांग्लादेश के अगेंस्ट तीन मैच खेले छह विकेट लिए, तो ये स्टार्टिंग ओवर्स में लिटन दास इनके ओपनर्स के विकेट ले सकता है। और ए उमरजाई की बात करें भाई सामने वाली team के अगेंस्ट दो मैच एक विकेट, बट इसका ओडीआई में रिकॉर्ड उतना अच्छा नहीं है, नौ मैच खेले केवल पांच ही विकेट लिए, तो कहीं ना कहीं थोड़ा सा ये यहाँ पे वीक दिख रहा है मुझे अगर आप थोड़ा सा ओवरऑल देखोगे तो। यहाँ पे गाइज आपके लिए बेस्ट चॉइस प्लेयर कौन रहेंगे, पहला राशिद खान, दूसरा फैजल हक फारूकी। ये दो मुझे काफ़ी बेस्ट प्लेयर लग रहे हैं आज के मैच के पॉइंट ऑफ व्यू से, जिनको आप अपनी team में डेफिनेटली लेके आ सकते हो। गाइज अभी फाइनल team आएंगे, फ्री गिव अवेज आएंगे, कप्तान वाइस कप्तान का सिलेक्शन आएगा, बहुत सारी चीजें आने वाली है, तो वीडियो के साथ बने रहना। और अभी तक वीडियो पे लाइक नहीं किया है, चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, जल्दी से कर दीजिए, बेल आइकन के घंटे दबा के ऑल प्रेस कर दीजिए। अब गाइज दोनों टीमों की प्लेयर बैटल देख लेते हैं कि कौन सा प्लेयर कौन से बॉलर्स के अगेंस्ट पे थोड़ा सा स्ट्रगल करता हुआ दिख रहा है, क्योंकि रहीम को अपन सब लेना चाह रहे हैं, तो क्या इसका रिकॉर्ड सामने वाली team के अगेंस्ट बेटर है। तो राशिद खान देखिए 81 बॉलों में तीन बार आउट कर चुका है, नबीब दो बार, तो थोड़ा सा स्पिनर्स के अगेंस्ट में ये स्ट्रगल करता है रहीम, वो चीज आप देख लेना। तमीम इकबाल की बात करूं भाई, फैजल हक फारूकी 33 बॉलों पे तीन बार आउट कर चुका है, केवल 14 रन बनाने दिए हैं। तो तमीम इकबाल आज के मैच में भी जल्दी आउट हो सकता है, क्योंकि फैजल हक फारूकी स्टार्टिंग में ही बॉलिंग कराएगा और वहां पे ये इसको फंसा सकता है क्योंकि तीन बार आउट किया है। तो ग्रैंड लीग स्मॉल लीग में अगर आप ड्रॉप करना चाहते हो तो तमीम को डेफिनेटली ड्रॉप कर सकते हो। इसके अलावा शाकिब उल हसन को राशिद खान उनतालीस बॉलों में दो बार आउट कर चुका है। तो ये गाइस थोड़ा सा इंपॉर्टेंट डेटा है जो आप नोटिस में रखना। इसके अलावा नजबुल्ला जदरान को तस्कीन अहमद उनतीस बॉलों पे दो बार आउट कर चुका है। यहाँ पे रहमत शाह की बात करूं, ये देख सकते हैं नबी को आप देखिए यहाँ पे तस्कीन और शाकिब दोनों परेशान करते हुए दिख रहे हैं। तो ये कुछ प्लेयर है जो अगर आप ड्रॉप करना चाहते हो, अगर आप रखना नहीं चाहते ग्रैंड लीग स्मॉल लीग में, तो डेफिनेटली ड्रॉप कर सकते हो आप इस रिकॉर्ड के बेस पर। बांग्लादेश की तरफ से देखिए कुछ प्लेयर है जो बेंच पे बैठे हुए हैं, मैंने आपको बताया, जिनमें से भी कई प्लेयर है जो खेल सकते हैं। जैसे एक तो आफिफ हुसैन बता दूं जिसका रिकॉर्ड बहुत अच्छा है सामने वाली team के अगेंस्ट, अफगानिस्तान के अगेंस्ट तीन मैच खेले 111 रन बनाए, तो ये थोड़ा सा एक प्लस प्लेयर हो सकता है आफिफ हुसैन। दूसरा शोरीफुल इस्लाम है, लास्ट दो मैचों में तीन विकेट है। और हसन महमूद है, ये काफी अच्छा प्लेयर है, लास्ट तीन मैचों में पांच विकेट और सबसे बड़ी बात है ओडीआई में दस मैच खेले अठारह विकेट लिए। तो हसन महमूद अगर आज के मैच में खेलता है डेफिनेटली आप रख लेना अपनी team में। मैं आपको फिर से बोल रहा हूं हसन महमूद काफी अच्छा प्लेयर लग रहा है। अफगानिस्तान की तरफ से भी देखिएगा इस कई प्लेयर है जो बेंच पे बैठे हुए हैं, पर इनमें से मुझे कोई भी प्लेयर ऐसा नहीं लग रहा जिसके लिए मैं आपको बोलूं कि भाई ये team में आता है तो आप रख लेना। उनकी बांग्लादेश साइड से तो बता दिए मैंने हसन महमूद और आफिफ हुसैन दोनों क्वालिटी प्लेयर है, बट अफगानिस्तान के साइड से कोई प्लेयर अभी ऐसा दिख नहीं रहा जिनके लिए मैं आपको बोलूं।
अब गाइस आज के मैच में कौन सा बॉलर कितने ओवर्स कराएगा और पावर प्ले और डेथ में कौन कराने वाला है, ये चीज जानना भी जरूरी है। अगर बांग्लादेश की साइड से बात करूं तो डेथ में मुझे लग रहा है रहमान और तस्कीन अहमद कराएंगे, ये पावर प्ले डेथ दोनों में आने वाला है। बाकी मिडिल ओवर्स में तो आपको पता ही है मेहदी हसन मिराज है, इबादत हुसैन है, शाकिब है, टी इस्लाम है, काफी बॉलर है। अफगानिस्तान की साइड से फैजल हक फारूकी शुरुआत कर सकता है बॉलिंग की, इसके बाद राशिद खान, ए उमरजाई, ये सब डेथ में भी करा सकते हैं। और बाकी इनके पास ये सारे बॉलर है जो बॉलिंग कराते हुए दिख जाएंगे, आपके पास सबका रिकॉर्ड है जिनको देखकर आप team बना सकते हैं। अब गाइस सबसे बड़ी बात आती है कि AFG versus BAN first ODI match की क्या team रहने वाली है। तो फाइनल team दिखा रहा हूं, बट एक चीज जरूर बोलूंगा गाइस, मेरा इन्वेस्टमेंट जो रहेगा ना वो रहेगा Sportasy एप्लीकेशन पे। गाइस मैं अभी लास्ट पाँच छह मैचों से कंटिन्यूअसली यहाँ पे खेल के देख रहा हूँ। मैं यहाँ पे मतलब नॉर्मल team भी लगा रहा हूँ ना, वो भी अच्छी विनिंग करके दे रही है, क्योंकि जो मेरा अपोनेंट आ रहा है ना उसकी team बहुत वीक लग रही है, क्योंकि कंपटीशन यहाँ बहुत कम है। दूसरा प्लेटफॉर्म फीस बहुत कम लगती है, जितना मैं इन्वेस्टमेंट करता हूँ उतना मुझे वापस रिटर्न में मिल जाता है, ऐसा नहीं है कंपनी मेरा कमीशन खा रही है। और सबसे बड़ी बात है शिवम दुबे ब्रांड एम्बेसडर है, तो कहीं कोई दिक्कत नहीं है, तो आप आराम से अच्छा इन्वेस्टमेंट यहाँ पे कर सकते हो। और एक बार खेल के देखिए डिफरेंट ऐप पे, आपको खुद को डिफरेंट पता लगेगा कि यहाँ पे और वहाँ पे खेलने में फ़र्क क्या है। और आप देखिए low platform fees, leader board अलग चल रहा है, refer and earn, low contest joining fees. तो Sportasy ऐप पे जाइए, जरूर से खेलिए, डाउनलोड कीजिए, डिस्क्रिप्शन में comment में लिंक है। क्या team बनाई है देखिए, विकेट कीपर में मैंने मुशफिकुर रहीम और गुरबाज को अभी रखा है, बाकी मैं यहाँ पे चेंज कर सकता हूँ डिपेंड ऑन सिचुएशन, क्योंकि लिटन दास भी मुझे काफ़ी बेटर पिक लग रहा है, उसको भी रख सकता हूँ। बैटिंग सेक्शन में इब्राहिम जदरान, एन हुसैन शांतो, तमीम इकबाल को मैंने यहाँ पे रखा है, तीन ऑप्शन। ऑलराउंडर में नबी, शाकिब और मेहदी हसन मिराज, तो ऑलराउंडर में तो कहीं दिक्कत ही नहीं है। और बॉलिंग में राशिद खान को रखा है, फैजल हक फारूकी को रखा है और तस्कीन अहमद को रखा है। यहाँ पे आप गुरबाज की जगह मुस्तफिजुर रहमान को लेके आ सकते हो या फिर यहाँ लिटन दास को लेके आ सकते हो। रहमत शाह भी आपके लिए एक बेटर अपॉर्चुनिटी यहाँ पे बनते हुए दिख रहे हैं। तो मैं फाइनली किसको लूंगा वो टॉस के बाद आपको पता लग जाएगा। आप टेलीग्राम पे एक्टिव रहना, टॉस टाइम पे वहां पे आपको अपडेट मिलेगा, डिस्क्रिप्शन में comment पे टॉप पे पिन किया हुआ लिंक है। अब इनमें से गाइस कप्तान और वाइस कप्तान किसको बनाए उसके बारे में थोड़ी सी बात कर लेते हैं। उससे पहले गाइस आज के मैच में यहाँ पे Sportasy ऐप पे छह हजार रुपए का फ्री गिव अवे चल रहा है, तो अगर आप मेरे लिंक से डाउनलोड करोगे, ऐप ओपन करोगे, आपको गिव अवे शो हो जाएगा। तो जल्दी से जाके ऐप को डाउनलोड करना है, मैच ओपन करना है, आपको दिखेगा। तो खेलना स्टार्ट कर देना एक बेस्ट एप्लीकेशन पे जहां पे बहुत ईजी विनिंग है। कप्तान और वाइस कप्तान के लिए आज के मैच के लिए अगर मैं बात करूं तो शाकिब उल हसन बहुत अच्छी चॉइस है कप्तान के लिए। और बाकी अगर और चॉइस की बात करूं तो इब्राहिम जदरान भी काफ़ी अच्छे चॉइस है, अच्छा प्लेयर है। बाकी गाइज मैं आपको फाइनली टॉस के बाद टेलीग्राम पे बता दूंगा किसको कप्तान और वाइस कप्तान बनाना है। तो BAN versus AFG first ODI match detail preview guys यहीं खत्म होता है। और आप लोगों ने मेरे वीडियो को इतना टाइम दिया, प्यार दिया, उसके लिए आप सभी भाइयों का बहुत बहुत धन्यवाद।
गाइस मेरा वीडियो फुल इन्फॉर्मेटिव था, एजुकेशन पर्पस से था और मैंने आपको बोला इस ऐप पे खेलो वहाँ खेलो। देखो खेलना नहीं खेलना वो आपका डिसीजन है, मैं कहीं से भी फोर्स नहीं कर रहा। पर जाते जाते एक चीज़ जरूर बोलूँगा, दिल से एक लाइक करके जाना और चैनल सब्सक्राइब करके जाना और ऐसे ही प्यार देते रहना। ठीक है भाइयों, आदाब, सत श्री अकाल, नमस्कार। बाकी कुछ भी चेंज होगा, कुछ भी अपडेट आएगा वो सब आपको मिल जाएगा, तो उसके लिए आप टेलीग्राम पे एक्टिव रहना। ठीक है भाइयों, नमस्कार।